Hi, welcome to Switchgeartrainingclasses। आज की वीडियो में हम 20 वेरी यूजफुल MCQ यानी multiple choice question करने वाले हैं जो कि Motor starter और उसके Maintenace पर बेस्ड है। साथ ही साथ हम हर क्वेश्चन के आंसर का सॉल्यूशन भी देखेंगे और समझेंगे। ओके, तो वीडियो थोड़ी सी लेंथी होने वाली है क्योंकि समझ के पढ़ने में थोड़ा टाइम तो लगता ही है। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि वीडियो को पूरी देखें और एंड तक देखें ताकि आपको काफ़ी चीज़ समझ आए और आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ प्रेस कर दीजिए बेल आइकन को भी, ताकि फ्यूचर की जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। ओके, तो यह है क्वेश्चन नंबर 1, और DOL starter stand for. तो इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। Option A direct on light starter, option B dark on light starter, option C delta on line starter या फिर डायरेक्ट ऑन लाइन starter. तो इसका सही आंसर तो है ऑप्शन डी, बट हम ये भी देख लेते हैं कि DOL starter दिखता कैसा है और इसके क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। ओके, तो ये है DOL starter. ये किसी भी ब्रांड का हो सकता है, ठीक है, ब्रांड उसके ऊपर मेंशन होता है। और अगर मैं बात करूँ इसके पार्ट्स की, तो ये एक रेड बटन है जो कि स्टॉप बटन होता है, जिसकी मदद से आप मोटर को बंद कर सकते हैं, और ये है स्टार्ट बटन जिसकी मदद से आप मोटर को चालू कर सकते हैं, ठीक है। और अगर मैं इसके फ्रंट कवर को हटाऊं तो मुझे क्या देखने को मिलेगा, इसके अंदर एक Relay होगी और इस Relay की मदद से मोटर को मिलती है प्रोटेक्शन, किससे, ओवरलोड से, ठीक है। और ये है Contactor जो कि बेसिकली मोटर की जो सप्लाई है उसको ऑन ऑफ करने के काम आता है, ठीक है। तो ये बेसिकली ओवरव्यू है DOL starter का। मैं इसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि DOL starter की वायरिंग कैसे करते हैं और इसकी Maintenace कैसे करते हैं, ठीक है। तो उस वीडियो को मैं बहुत ही जल्दी अपलोड करने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। तो यह है question number 2, when the motor is running and if the supply to the contactor coil fails then motor will stop. अगर आपकी मोटर चल रही है बट Contactor की कॉइल की सप्लाई फेल हो जाती है, मतलब चली जाती है या फिर बंद हो जाती है, तो क्या मोटर रुक जाएगी? तो इसके लिए आपके पास दो ऑप्शन है, option A yes, option B no. Of course motor आपकी क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी, बट क्यों बंद होगी वो भी हम देख लेते हैं, ठीक है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं Contactor के अंदर एक कॉइल होता है और कॉइल को सप्लाई मिलते ही Contactor क्या करता है, सप्लाई जो भी सप्लाई इनपुट में है वो सीधा मोटर को सप्लाई चली जाती है, ठीक है। अगर कॉइल को सप्लाई मिल गई तब, बट अगर कॉइल की सप्लाई कट गई तो मोटर क्या हो जाएगी, घूमनी यानी कि मोटर चलनी बंद हो जाएगी, मतलब मोटर रोटेट नहीं करेगी। ओके, तो बेसिकली आपको Contactor की कॉइल को सप्लाई देनी पड़ती है जब भी मोटर को चालू कराना हो, ठीक है। वो किसी भी सर्किट से हम दे सकते हैं, मल्टीपल्स हम सर्किट डिज़ाइन करते हैं उसकी मदद से कॉइल को सप्लाई देते हैं। ओके, तो ये question number third, DOL starter protects the motor against short circuit. क्या DOL starter motor को शॉर्ट सर्किट से बचाता है? तो इसके लिए आपके पास दो ऑप्शन है। ऑप्शन ए है यस, ऑप्शन बी है नो। तो इसका सही आंसर है नो, DOL starter motor को शॉर्ट सर्किट से नहीं बचाती। तो अगर starter नहीं बचाएगा शॉर्ट सर्किट से तो कौन बचाएगा, तो मोटर को कौन सेव करेगा? तो चलिए जानते हैं कि क्या होता है कॉन्सेप्ट। तो बेसिकली starter के अंदर एक Relay होती है, जैसा हमने पहले देखा था, Relay बचाती है मोटर को ओवरलोड से, ठीक है। ओवरलोड का मतलब होता है जब मोटर की जो भी करंट की रेटिंग है उससे करंट थोड़ा सा बढ़ जाना। जैसे अगर मोटर 10 एम्पेयर की है तो मोटर पे 11-12 एम्पेयर हो जाना, ठीक है। तो उससे क्या होती है, मोटर कुछ समय के बाद बंद होएगा, मतलब Relay सेंस करेगा और कुछ समय के बाद मोटर को बंद कर देगा, ठीक है। और यहाँ पे एक Contactor होता है जो कि बेसिकली मोटर को चालू और बंद करने के काम आता है। बट अगर आपको उसी मोटर को शॉर्ट सर्किट से बचाना है तो आपको क्या लगाना पड़ेगा, एमसीसीबी यानी कि मोल्डेड केस सर्किट ब्रेकर या फिर फ्यूज लगाना पड़ेगा, ठीक है, शॉर्ट सर्किट से बचने के लिए, ठीक है। Starter नहीं बचाएगा, starter के अंदर कोई ऐसा पार्ट होता ही नहीं, आपको अलग से लगाना पड़ेगा, ओके। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
ओके, ये है question number fourth.
Type of star delta, ठीक है, Star Delta कितने टाइप्स के होते हैं? तो इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। Option A manual type, option B semi automatic type, option C fully automatic type और option D all of this. तो इसका सही आंसर है ऑल ऑफ this. हर तरीके का Star Delta starter market में अवेलेबल है, ठीक है। As per application, as per price, as per installation आप कोई सा भी परचेस कर सकते हैं। तो चलिए हम सभी स्टार्टर्स का व्यू देख लेते हैं कि वो दिखते कैसे हैं, ओके। तो अगर मैं बात करूँ मैनुअल type starter की, तो यहाँ पे एक हैंडल होगा। इस हैंडल को अगर आप नीचे कर देते हैं, ठीक है, तो मोटर होती है स्टार में। जैसे आप इसको ऊपर कर देते हैं मोटर क्या हो जाती है, डेल्टा में चलने लगती है। और अगर आपको मोटर को बंद करना है तो यहाँ पे एक बटन है, इसकी मदद से आप मोटर को क्या कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। ये है मैनुअल टाइप, ठीक है। बट ऑटोमेटिक के अंदर दो तरीके की होती है, सेमी और फुल्ली। सेमी में क्या होता है, आपको मोटर को अगर स्टार में चलानी है तो इस हरी वाले बटन को कुछ सेकंड तक दबा के रखना पड़ेगा। उसके बाद जैसे आप बटन छोड़ेंगे मोटर हो जाएगी डेल्टा के अंदर, ठीक है। बट फुल्ली ऑटोमेटिक में क्या होता है, इस, इसी के अंदर एक हम टाइमर लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, टाइमर। आप बटन को, हरे वाले बटन को एक बार दबा दीजिए, ठीक है, और बटन को छोड़ दीजिए। टाइमर क्या करेगा, कुछ सेकंड तक स्टार में चलाएगा, उसके बाद उसको कन्वर्ट कर देगा डेल्टा में, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, फुल्ली ऑटोमेटिक हो रहा है, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे। Question number fifth, electrical contactors are design for. Electrical contactor किस लिए डिज़ाइन किए जाते हैं और उसका पर्पस क्या होता है डिज़ाइन करने का, ठीक है, मतलब क्यों बनाए जाते हैं वो। फ्रीक्वेंट स्विचिंग के लिए, मतलब विद इन मिली सेकेंड वो कई बार चालू बंद हो सकता है। लार्ज स्विचिंग ऑपरेशन, बहुत ज़्यादा बार, मतलब कह सकते हैं लाखों बार चालू बंद हो सकता है। लॉन्ग लाइफ, काफ़ी काफ़ी सालों तक उसको हम यूज़ कर सकते हैं विद Maintenace, या फिर ऑल ऑफ दिस। तो इसका सही आंसर है ऑल ऑफ दिस। आप Contactor को अगर प्रॉपर Maintenace करके चलते हैं तो उसको आप काफ़ी साल तक यूज़ कर सकते हैं, वो अच्छी स्विचिंग देगा और फ्रीक्वेंट स्विचिंग भी देगा, ठीक है।
और यह है question number six, bimetallic strip is present in which type of following relay. Bimetallic strip इनमें से किस Relay में पाई जाती है? तो इसलिए इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। Option A electromagnetic relay, option B pressure sensing relay, option C thermal overload relay, या फिर option D all of this. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। बट बाकी Relay क्या करती हैं, वो कैसे दिखती हैं, चलिए वो भी देख लेते हैं। ये देखेंगे, ये है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Relay, ठीक है। बेसिकली ये इसके अंदर एक कह सकते हैं सोलेनोइड जैसा प्रिंसिपल होता है, उस प्रिंसिपल पे काम करता है, ठीक है, कि अगर करंट की वैल्यू एकदम से बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है तो ये विद इन मिली सेकेंड एक्शन में आ जाता है, ठीक है। और प्रेशर सेंसिंग का यूज़ वहाँ पे करते हैं जहाँ पे हमें ऑयल का या फिर वाटर का प्रेशर को सेंस करना हो और उसी के अकॉर्डिंग उसको कंट्रोल करना हो, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा, अगर मैं बात करूँ दिल्ली जल बोर्ड की या फिर किसी आई ओ सी एल, जहाँ पे भी ऑयल का या फिर पानी का काम है वहाँ पे हम इसको यूज़ करते हैं। और ये है थर्मल ओवरलोड Relay. इसके अंदर क्या होता है, तीन होते हैं बायोमेटल, ठीक है। हर पोल में क्या होगा, एक एक बायोमेटल होगा। और ये बायोमेटल बेसिकली क्या करता है, हीट को सेंस करता है, यानी कि टेम्परेचर को सेंस करता है। और टेम्परेचर की, किसकी वजह से, करंट की वजह से। जैसे आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा H बराबर आई स्क्वायर आर टी, यानी कि अगर करंट बढ़ता है तो कहीं ना कहीं हीट भी बढ़ती है। तो उसी को ये सेंस करेगा और सेंस करके सिग्नल दे देगा और जो भी आपकी starter है, जो भी आपका Contactor है, वो क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो यह है question number seven, starting current of three phase induction motor is about dash times of the full load current. Three phase induction motor का स्टार्टिंग करंट उसके फुल लोड करंट से कितना टाइम्स होता है? तो इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। Option A half, option B two या थ्री टाइम्स, ऑप्शन सी दस से बीस गुना, या फिर ऑप्शन डी छः से आठ गुना। तो इसका सही आंसर है छः से आठ गुना उसका स्टार्टिंग करंट होता है थ्री फेज इंडक्शन मोटर का, ठीक है। Question number eight, for controlling the inrush initial inrush current हम क्या चीज़ यूज़ करते हैं? तो इसके लिए भी आपके पास चार ऑप्शन है। तो ऑप्शन नंबर ए है reduce voltage is applied to the stator when motor is running at rated speed. अगर आपकी मोटर घूम रही है अपनी रेटेड स्पीड पे, तब हम उसकी वोल्टेज को कम कर देते हैं, यानी कि जब मोटर घूम रही है, ठीक है, रनिंग कंडीशन में, तब उसकी वोल्टेज को कम कर देते हैं, स्टेटर की वोल्टेज को। Option B reduce voltage is applied to the to the stator during the starting period. जब मोटर घूमने वाली होती है, मतलब जब उसको हम स्टार्ट करते हैं तभी हम वोल्टेज कम करके देते हैं, ठीक है। Option C connect load to the motor shaft during starting period. जब मोटर को हम स्टार्ट करते हैं उसी समय क्या करते हैं, उसकी शाफ्ट के ऊपर हम लोड लगा देते हैं, ठीक है। या फिर option D none of this, इसमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, जब हम मोटर को चालू करते हैं तो हम वोल्टेज को कम करके देते हैं ताकि मोटर क्या करे, कम करंट ले, जिसकी वजह से मोटर आराम से चालू हो जाए और इनरश करंट भी कंट्रोल हो जाए, ठीक है।
तो यह है question number nine, a three phase four pole induction motor is supplied from 50 hertz supply, then its synchronous speed will be, यानी कि एक इंडक्शन मोटर है थ्री फेज की, चार पोल की, 50 हर्ट्ज पे चल रही है, तो उस मोटर की सिंक्रोनस स्पीड क्या होगी, यानी कि एन एस की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो इस, इसके लिए भी आपके पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है 2000 आरपीएम, ऑप्शन बी है 1500 आरपीएम, ऑप्शन सी है 1000 आरपीएम, ऑप्शन डी है 900 आरपीएम, ठीक है। तो इसका सही आंसर है 1500 आरपीएम, बट क्यों है वो भी देख लेते हैं हम, इसका सॉल्यूशन समझ लेते हैं। तो क्वेश्चन ये था, क्या क्या वैल्यू गिवन है, पोल गिवन है, 50 हर्ट्ज गिवन है, फॉर्मूला यूज़ करेंगे एन एस बराबर one twenty F upon P. ये फॉर्मूला बहुत यूजफुल है, ठीक है, हम ये आपको बहुत बार यूज़ करने को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम 120 क्या है, फेज एंगल है, एफ क्या है, फ्रीक्वेंसी है, पी क्या है, पोल है। तो 120 इंटू में एफ कितना है 50, पोल कितना है 4। हमने वैल्यू पुट करी और जब हमने इसको सॉल्व किया तो हमारा आंसर कितना आया 1500 आरपीएम। तो सही आंसर क्या है 1500 आरपीएम। ओके, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। तो यह है question number 10, bimetallic thermal overload relay is, यानी कि बाईमेटलिक थर्मल ओवरलोड Relay क्या है, मतलब क्या चीज़ है वो। तो इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है, वोल्टेज सेंसिंग डिवाइस है, पावर सेंसिंग डिवाइस है, या फिर प्रेशर सेंसिंग डिवाइस है, या फिर टेम्परेचर सेंसिंग डिवाइस है। तो इसका सही आंसर है ये डी, टेम्परेचर सेंसिंग डिवाइस। ये क्या सेंस करती है, टेम्परेचर, ठीक है, क्या सेंस करती है, टेम्परेचर के अकॉर्डिंग क्या होती है, सिग्नल देती है, बेंड होके ट्रिपिंग का सिग्नल दे देती है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे। If the motor rated current is 14 ampere, अगर मोटर का जो रेटेड करंट है वो 14 एम्पियर है, which relay range should be use in the starter, starter के अंदर कौन सी Relay की रेंज यूज करनी चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए 14 एम्पियर से लेके 23 एम्पियर की Relay की रेंज यूज़ कर सकते हैं। ऑप्शन बी 9 से लेके 15 की यूज़ कर सकते हैं। ऑप्शन सी 6 से 10 की यूज़ कर सकते हैं, या option D any one of this, इसमें से कोई सी भी लगा दो। तो देखो कोई सी भी लगा देने का मतलब है आपको पता नहीं है, बट सही लगाएंगे तो क्या होगी, मोटर सही से चलेगी, काफ़ी अच्छे अच्छे से चलेगी और मोटर की लाइफ भी बढ़ जाएगी। तो इसका सही आंसर है 9 से 15 एम्पेयर की जो रेंज है वो आप लगाएंगे तो मोटर प्रॉपर काम करेगी। क्यों करेगी, चलिए इसको समझते हैं हम। तो देखिए मैंने यहाँ पे तीन Relay की रेंज बनाई है, एक है 9 से 15, ये कितने की है, 9 से 15 की Relay रेंज है, और ये है 14 से 23 और ये है 6 से 10। तो अगर मैं, अगर मैं इसको लगाऊं 9 से 15 को, इस रेंज, इस Relay को लगाता हूँ, तो आप क्या करेंगे, इस Relay की सेटिंग कर देंगे चौदह एम्पियर पे, ठीक है। अभी क्या हुआ, मोटर हो गई ओवरलोड, तो किसी ने क्या किया, प्रोडक्शन को अभी चलना है, रुकना नहीं है, तो कुछ समय के लिए आपने इसको पंद्रह पे कर दिया और मोटर चल रही है। तो मोटर पंद्रह के बाद अगर जैसे भी करंट बढ़ेगा, आपकी Relay क्या कर देगी, सिग्नल दे देगी ट्रिप होने का, क्योंकि इसकी एक लिमिटेशन है, मैक्सिमम पंद्रह एम्पियर तक जा सकते हो। बट अगर आपने लगा दी चौदह से लेकर तेईस वाली, तो इसमें क्या है, आपने पहले चौदह पे लगाया था, ठीक है, आपने पहले चौदह पे लगाया और अब आपने कर दिया उसको पंद्रह पे, मोटर चल रही है। फिर क्या हुआ, आपने देखा कि कुछ समय के बाद मोटर फिर बंद हो गई, फिर आप क्या करोगे, सोलह पे कर दोगे, फिर सत्रह पे कोई कर देगा, फिर अठारह पे कर देगा, फिर उन्नीस पे, और एक टाइम के बाद आपकी मोटर क्या हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी। और तीसरे वाले में क्या है कि ये तो रेंज ही बहुत कम है, छः से दस, यानी कि रेटेड करंट से भी कम की रेंज है, तो इस केस में Relay प्रॉपर काम नहीं करेगी, तो ये तो आपको बिल्कुल ही नहीं लगाना। तो सही आंसर कौन सा है, नौ से पंद्रह एम्पेयर की जो रेंज है वो लगाना मोटर के लिए बहुत ज़्यादा सही होगा। ओके, तो चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, हमिंग एंड और chattering noise in the contactor due to. Contactor के अंदर हमिंग की और चैटरिंग की नॉइज क्यों आती है? तो इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। Option A low voltage supply की वजह से, ऑप्शन बी पुअर Maintenace की वजह से, ऑप्शन सी एब्सेंस और डैमेज शेडिंग रिंग की वजह से, या फिर ऑल ऑफ दिस। तो इसका सही आंसर है ऑल ऑफ दिस. बट अब सबसे पहले दिमाग में क्वेश्चन क्या था कि चैटरिंग की नॉइज़ होती कैसी है और हमिंग की नॉइज़ कैसे होती है, बेसिकली दोनों सेम वर्ड है। और लो वोल्टेज से क्यों होगा ये, पुअर Maintenace से क्यों होगा, और शेडिंग रिंग क्या होती है। तो चलिए इसको हम जानने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैंने बहुत सारी पिक्चर्स आपको दिखाई है। ये देखेंगे तो ये क्या है, टर्मिनल है। मैं ये क्या है, इसके टर्मिनल है जहाँ से बेसिकली मेन कॉन्टैक्ट है, जहाँ से करंट आता है इनपुट से और आउटपुट में मोटर को चला जाता है, यानी कि इनपुट और ये क्या है आउटपुट। तो अगर इसके ऊपर डस्ट जम गई है, डस्ट हो गया मतलब, या फिर कार्बन जम गया, या फिर पिटिंग हो गई है, जिसकी वजह से ये कॉन्टैक्ट प्रॉपर क्लोज नहीं हो रहे, तो भी यहाँ पे क्या होगी, हमिंग की नॉइज़ आएगी, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ इसके कोर की, आप देखेंगे यहाँ कोर है और ये कुछ ब्लैकिश सा हो रहा है, यानी कि इसके ऊपर कार्बन जम गया है। तो इस कार्बन की वजह से भी क्या हो सकता है, आपकी जो कोर है वो प्रॉपर क्लोज नहीं होगा, जिसकी वजह से यहाँ पे हमिंग की नॉइज़ आएगी। और अगर इस कॉइल को, ये जो कॉइल दिख रही है आपको, इस कॉइल को प्रॉपर वोल्टेज नहीं मिलेगा तो भी हमिंग की नॉइज़ आएगी, ठीक है, हमिंग या फिर चैटरिंग की नॉइज़ आएगी। अब कॉइल की वोल्टेज कितनी है वो डिपेंड करता है। अगर कॉइल की वोल्टेज 240 तो उसको कम से कम आपको 220 या 210 वोल्टेज तक सप्लाई देनी पड़ती है, अदरवाइज वो कॉन्टेक्ट Contactor को पिक नहीं कर पाएगा, यानी कि Contactor के जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो पिक नहीं हो पाएंगे और चैटरिंग की आवाज़ वहाँ पे आपको आती रहेगी, ठीक है। तो मैं आपको एक वीडियो की मदद से चैटरिंग की नॉइज़ को सुनाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो देखिए ये जो नॉइज़ है वो चैटरिंग की नॉइज़ है।
तो जैसा आप देख पा रहे हो पूरी चैटरिंग की नॉइज है, जिसकी वजह से Contactor डैमेज भी हो सकता है और फेल भी हो सकता है और ख़राब भी हो सकता है, ठीक है। तो इसकी Maintenace करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर तेरह। Single phasing means, single phasing का मतलब क्या होता है? आउट ऑफ थ्री लाइन, तीन लाइनों में से क्या नहीं आता? तो इसके लिए आपके पास दो ऑप्शन है, तीन लाइनों में से सिर्फ एक ही लाइन नहीं आती या फिर सिर्फ एक ही लाइन आती है। तो इसका सही आंसर है कि एक लाइन नहीं आती है। क्यों नहीं आती और ये होता है क्या, चलिए समझते हैं इसको। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे three phase, three phase wire है आर वाई बी। अब फॉर एग्जांपल वाई की सप्लाई नहीं आ रही है, ठीक है। आपने ऐसा कई बार फेस भी किया होगा, जैसे कि आपके घर के आसपास, आपके घर में तो लाइट आ रही है बट पड़ोसी घर की लाइट नहीं आ रही है, ठीक है। तो उससे क्या होता है, इसी को बोलते हैं हम Single phasing. या फिर आपके घर की लाइट नहीं आ रही है, पड़ोसी घर की लाइट आ रही है, फिर कुछ समय के बाद सबके घर की लाइट जाती है, फिर आपके घर की भी लाइट आ जाती है। तो इसको बोलते हैं हम Single phasing, मतलब एक फेज की सप्लाई नहीं आना। तो उसमें क्या होता है, ये जो वाई की वाई जो लाइन है इसकी सप्लाई नहीं आ रही है, तो चाहे वो स्टार में कनेक्टेड हो चाहे वो डेल्टा में हो, तो इसमें क्या होगा, ये वाई नहीं आ रहा, यहाँ पे भी वाई नहीं आ रहा, तो अब क्या होगा, इन दोनों जो वाई जो को कॉइल है इस पर क्या हो जाएगा, लोड बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ेगा, स्टार में तो बहुत कम होगा बट डेल्टा में लोड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। क्यों होगा, जहाँ पे एक ही काम तीन लोग मिलके कर रहे थे, अब वहाँ पे वही काम दो लोग करेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, बाकी दोनों पे क्या हो जाएगा, लोड बढ़ जाएगा। तो इसीलिए हम Single phasing से भी बचते हैं, ठीक है। इंडस्ट्री में सभी मोटर्स को हम Single phasing से बचाते हैं, अलग-अलग डिवाइस लगा के, यानी कि एस पी पी आर लगाते हैं, जिसको बोलते हैं सिंगल फेज प्रिवेंटर Relay, ठीक है। तो इसकी मदद से मोटर को हम सेव करते हैं। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह, starter not trip in overload condition because of. Starter trip नहीं कर रहा ओवरलोड होने के बावजूद भी, तो इसके लिए भी आपके पास है चार ऑप्शन। ऑप्शन ए है relay setting at higher range, relay की सेटिंग बहुत हाई रेंज पे कर रखी है, मतलब मोटर की करंट की रेटिंग कम है और Relay की सेटिंग बहुत ज़्यादा कर दी है। Option B bypass the relay in starter, relay को बाईपास कर दिया यानी कि हटा दिया है। Option C wrong control wiring, wiring गलत कर रखी है। Option D all of this, यानी कि ये सभी। तो इसका सही आंसर है ऑल ऑफ दिस। क्यों सही है, चलिए ये भी जानने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली ये है एक starter जिसके अंदर एक Relay है। तो Relay की सेटिंग आपको पता है कि प्रॉपर मोटर की करंट की रेटिंग के हिसाब से करनी चाहिए, ठीक है। और Relay starter के अंदर होना जरूरी है और उसी रेटिंग पे होना चाहिए जिस रेटिंग की आपकी मोटर की करंट है, यानी कि जो भी उसका फुल लोड करंट है। और आप, आपने अगर इसको बाईपास कर, मतलब Relay को यहाँ से हटा दिया, फिर तो कोई फ़ायदा नहीं ना, फिर Relay तो है नहीं तो कौन बचाएगा। और अगर कोई कंट्रोल वायरिंग, मतलब आपके कॉइल की सप्लाई प्रॉपर नहीं की है, या तो आपने कोई भी ऐसे कुछ बटन्स ठीक से नहीं लगाए, या तो वायरिंग गलत कर दी है, तो भी सिग्नल तो मिलेगा, बट गलत वायरिंग होने की वजह से वो सिग्नल अच्छी जगह या ठीक तरीके से नहीं पहुंचेगा जहां पे वो पहुंचना चाहिए था। तो इसकी वजह से भी प्रॉब्लम्स आती है कि फॉल्ट हो रहा है फिर भी starter ट्रिप नहीं करेगा, ठीक है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यह है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, the cheapest starter for induction motor. Induction motor के लिए सबसे चीपेस्ट, या चाहे वो प्राइस में हो चाहे वो Maintenace में हो, सबसे चीपेस्ट starter कौन सा है? तो इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। Option A auto transformer starter, option B star delta starter, option C stator resistance starter, या फिर option D slip ring motor starter. तो इसका सही आंसर है स्टार डेल्टा, बहुत चीपेस्ट है और मैक्सिमम इंडस्ट्री में आपको देखने को मिलेगा। तो ये एक पिक्चर से सभी स्टार्टर्स की आप देखेंगे। ऑटो ट्रांसफार्मर starter में क्या होता है, एक ट्रांसफार्मर लगा होता है और बेसिकली ट्रांसफार्मर लगाने के बावजूद भी आपको Contactor भी लगाना पड़ेगा, Relay भी लगानी पड़ेगी, बटन भी लगाने पड़ेंगे ऑन ऑफ करने के लिए। मानी कि जो चीज़ स्टार डेल्टा में लगी हुई है वो तो लगाना ही, साथ ही साथ अलग से आपको क्या लगाना है, ट्रांसफार्मर भी लगाना है, ठीक है। स्टार डेल्टा में सिर्फ आपके तीन Contactor होगा, एक Relay होगी और दो पुश बटन, ठीक है। और भी जो चीज़ें आपको फीचर्स चाहिए वो भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। बट जो आपका स्टेटर रेजिस्टेंस starter होता है, इसमें क्या होता है, रेजिस्टेंस की कूलिंग के लिए आपको प्रॉपर पैनल बनाना पड़ता है, ठीक है। उसके बावजूद भी फिर आपको Contactor भी लगाना है, Relay भी लगानी है और बटन भी लगाना है। तो कहीं ना कहीं जो को, जो चीज़ इसमें लगी वो इसमें भी लगानी है बाद में। और अगर मैं बात करूँ स्लिप रिंग Motor starter की, तो इस, इसके अंदर क्या होता है, जब भी आप मोटर को मैन्युफैक्चर करते हैं उसी समय इसके अंदर स्लिप रिंग लगाना पड़ता है और उसके बाद उस स्लिप रिंग को कंट्रोल करने के लिए, उसकी सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए आपको पैनल भी बनाना पड़ता है। तो कहीं ना कहीं इसकी कॉस्ट और Maintenace बढ़ जाती है। बट सबसे चीपेस्ट यहाँ पे कौन है, Star Delta starter, जो कि आज के टाइम में हर एक इंडस्ट्री में आपको, आपको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, it is safe to use MCB in motor feeder, yes और नो? नो। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह, reason of motor failures. Motor क्यों फेल होती है बार बार? रीजन ओवरलोड या फिर अनबैलेंस इन सप्लाई। देखिए अनबैलेंस का मतलब क्या होता है, बार बार वोल्टेज कम ज़्यादा होना, और Single phasing जैसा हमने पहले डिस्कस किया। मैकेनिकल प्रॉब्लम, आपकी बेयरिंग जाम हो गई, गियर जाम हो गया, कुछ भी प्रॉब्लम मैकेनिकल, या फिर ऑल ऑफ दिस। तो इसका सही आंसर है ऑल ऑफ दिस। इनमें से किसी भी रीज़न की वजह से आपकी मोटर फेल हो सकती है, यानी कि ख़राब हो सकती है।
ओके, तो ये क्वेश्चन नंबर अठारह, identify the type of contact in given image. जो इमेज यहाँ पे गिवन है ये किस तरीके का कॉन्टैक्ट है ये आपको बताना है। तो देखिए ये नॉर्मल स्विच की तरह तो नहीं है, तो इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है normally open contact, option B normally close contact, option C switch contact, option D none of this. तो इसका सही आंसर है नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट, जिसको बोलते हैं एनओ कॉन्टैक्ट है। क्या है ये? एनओ कॉन्टैक्ट, यानी कि इसको बोलते हैं स्टार्ट बटन। ये आपका एनओ बटन है, जब भी आप इसको पुश करोगे सप्लाई आगे चली आएगी और जैसे आपने वहाँ से अपना हाथ को हटाया ये दोबारा से ओपन हो जाता है, ठीक है। तो ये बेसिकली starter वगैरह में यूज़ करते हैं हम लोग, एक तरीके का आपका घर का बेल स्विच भी कह सकते हैं, ठीक है। बट ये सर्कुलर होता है, मतलब गोल होता है, और वो बेसिकली एक मॉड्यूल में होता है, तो ये फ़र्क है बस। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 19, the rotation of three phase induction motor can be reversed by interchanging any two of the input wires. आप थ्री फेज मोटर के जो रोटेशन है उसको आप चेंज कर सकते हैं, यानी कि रिवर्स कर सकते हैं किसी भी दो वायर को चेंज करके। यस या नो, ट्रू या फॉल्स? ट्रू, हम कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्यों कर सकते हैं और किस तरीके से करना चाहिए। जैसे मेरे पास दो मोटर है, पहली मैंने सप्लाई दी आर वाई बी, तो आपकी मोटर घूम रही है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल क्लॉकवाइज घूम रही है। अगर मुझे मोटर को एंटी क्लॉक घुमाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, आर वाई बी की जगह आर वहीं रहेगा, वाई और बी को इंटरचेंज कर देंगे, मतलब वाई की जगह पे बी आ जाएगा, बी की जगह पे वाई, तो आपकी मोटर की डायरेक्शन हो जाएगी उल्टी। आप किसी भी दो वायर को घुमा सकते हैं, बट वो दोनों एक दूसरे के अपोजिट में होनी चाहिए। मतलब ऐसा, ऐसा कर सकते हैं, आर और वाई को आपने घुमा दिया, अब आप या तो वाई और वाई और आर को घुमा दीजिए। आप ऐसा नहीं करेंगे कि आर को बी से रिप्लेस किया, मतलब आर की जगह पे बी लगा दिया, बी की जगह पे आर, ऐसा करना सेफ नहीं होता है, ठीक है। आप किसी भी दो वायर को बदलेंगे जो कि उसके बगल बगल में, मतलब एक दूसरे के अपोजिट हो, ऐसा ना हो कि आप एक इसको बदल लें और एक इसको बदल लें, ऐसा नहीं करना, ठीक है, क्लियर। तो चलते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन पे। A five H P three phase motor at four fifteen voltage has an efficiency rating of 80% and the power factor of 0.8. Find the current rating of the motor. Basically three phase की मोटर है, पाँच एच पी की है, चार सौ पंद्रह, चार सौ पंद्रह वोल्टेज पे काम कर रही है, एफिशिएंसी है 80% और पावर फैक्टर है 0.8। आपको उसका क्या निकालना है, करंट निकालना है उस मोटर का। तो इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन है 0.11 ampere, option B 0.811 ampere, option C 7.99 ampere, option D 14.04 ampere. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। क्यों सही है, कैलकुलेशन कैसे किया गया, चलिए उसको भी हम देखते हैं।
तो ये क्वेश्चन था, क्या क्या वैल्यू गिवन है वो पहले हम उसको नोट करते हैं। गिवन वैल्यू है पाँच एच पी, पाँच एच पी का मतलब हो गया एक एच पी में होता है सात सौ छियालीस वोट, पाँच का मतलब सैंतीस सौ तीस वोट, वोल्टेज है चार सौ पंद्रह, एफिशिएंसी है एट्टी परसेंट का मतलब जीरो पॉइंट एट, पावर फैक्टर है जीरो पॉइंट एट। अब हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे एफिशिएंसी बराबर आउटपुट बटे में इनपुट, या फिर P बराबर root three V I cos phi into efficiency. ये फॉर्मूला किसका है, थ्री फेज के लिए है। और अगर मैं बात करूँ आउटपुट पावर का क्या होता है, यानी कि वॉट होता है, और input root three V I cos phi, ये इसकी वजह से। और एक फॉर्मूला बना आपका आई का इस जगह से, आई बराबर पी अपॉन में root three V cos phi into efficiency. अब आप क्या करेंगे, ये दोनों तरीके से सेम हो गया फॉर्मूला, दोनों क्या हो गया, इसका और इसका। अगर मैं निकालूं करंट की वैल्यू तो दोनों का फॉर्मूला क्या होगा, सेम हो गया, ठीक है। तो आप दोनों में से चाहे ये फॉर्मूला यूज़ कर लो चाहे ये। अगर एफिशिएंसी गिवन है तो आप ये यूज़ कीजिए, अगर एफिशिएंसी नहीं गिवन है तो यहाँ पे आप कितना मान लो वन, क्योंकि एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट हो गई यानी कि एक हो गया, ठीक है। तो अब आई, अब ये फॉर्मूला हमारे पास आ गया। अब जो भी वैल्यू हमें यहाँ पे मिली थी सभी वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे। पावर, पावर की जगह पे सैंतीस सौ तीस, रूट थ्री की value one point seven three, voltage है चार सौ पंद्रह, cos phi zero point eight, efficiency है जीरो पॉइंट एट। इसको हमने क्या कैलकुलेट, तो हमारा आंसर कितना आया। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो thank you for watching this video. अगर आपका अभी भी कोई डाउट या फिर कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मुझे इस मेल आईडी पे मेल भी कर सकते हैं।